आप सब फाइनल ही मार पास आचको है Realme 7 Pro का भॉक्स भाई के स्टाइल में दिखां हम साथ साथ हैं सलमान भाई के साथ और यहां पर 7 Pro भी आचका है Realme का और यहां पर अगर आप देखेंगे box के उपर यार अगर वीडियो में focus जो है वो मेरी जगा box के उपर हो जाए तो please माफ कर दे ना क्यूंकि भाई का face भी दिख रहा है और camera जो है वो face को detect करके focus करता है actually मेरे को काफी बारे problem आई और मैं दूसरी तीसरी बारे वीडियो शूट कर रहा हूँ तांके actually में focus जो है वो मेरे पे रहे भाई के face पे ना जाए box के पीछे actually काफी इच्छे highlights लिखे गए है और काफी interesting चीजे है वापी से आपको एक ऐसा phone मिला है जिसमें Super AMOLED डिस्पले है और वो Samsung का नहीं है काफी time हो गया हम तब अगर आप MI और Realme के phones देखेंगे इस price range में आपको Super AMOLED डिस्पले नहीं मिल रहा था में देखी है काफी अची है तो चली जल्दी से time नहीं खराब करते हैं और box को open करते हैं और जब तक एक box open होता है वीडियो अच्छी लगे तो like and share ज़रूर करिएगा और चैनल को subscribe कर सकते हैं आगे आने वाली और interesting videos को देखनी के लिए और finally मैं पास box जो है open हो चुका है थोड़ा धीरे धीरे open होता है लेकिन हो जाता है बीना हाथ से छुए और यहां पर अगर आप देखेंगे सबसे पहले एक और box है इसके अंदर hey welcome to realme family दिखा हुआ है और इसके अंदर सबसे पहली चीज़ जो नई वाली certification realme ने लिए है अपने phones के लिए उसका card एक है उसके बाद user guides और warranty card और एक cover आपको मिल दाएगा जो के ऐसा normal वाला थोड़ा black tone के साथ आता है और ठीक है decent सा cover है कुछ शुरुआत के लिए आप phone को use कर सकते हैं इस cover के साथ लेकिन उसके बाद recommend करूँगा एक थोड़ा अच्छा cover जरूर खरी दी अपने phone के लिए उसके बाद यहां पर box के अंदर आपको phone रखा हुआ मिल दाएगा जो के actually मुझे काफी हलका लग रहा है अगर मैं पहली बार पकड़ने में के लिए बात करूँ phone को जैसे ही आप देखते हैं एक चीज जो बड़ी amazing आपको देखनी के लिए मिलती है कि यहां पर in display fingerprint sensor आपको मिल जाता है जो कि आप यहां पर इस icon में देख सकते हैं खालांकि यह phone आपको बता दूँ कि open करने से पहले यह plastic bag के साथ आता है गलास के साथ नहीं आता और देखने वाली चीज होगी कि इसका प्लास्टिक का material है वो कैसा है क्यूंकि अगर यह cheap हुआ तो यह 20,000 की price में definitely मुझे acceptable नहीं होगा तो चलिए इसकी inboxing करते हैं इसके उपर भी आपर एक कुछ ऐसे घाड सा लगा हुआ है मेरेको तो अच्छा नहीं लगता है वो काफी मोटा सा घाड होता है और actually में plastic होता है वो glass नहीं होता तो उसको मैं उतार दूँँग तो इसको यहां पर उतार के हमने side में कर दिया है और यहां पर अब आप है अगर आप इसको ऐसे थोड़ा अंधेरे में देखेंगे तो आप मतब अच्छे से देख भी नहीं पाएंगे इसमें blue कितना है मतब बहुत ही कम blue है जाधा black है और plastic है जसके मैंने पहले बताया था लेकिन thankfully यहां पर cheap plastic नहीं है plastic का जो touch है वो actually में काफी इचा feel हो रहा है और मैं अगर आपको सच बताऊं जितने भी आज तक मैंने realme के phones यूज किये है दब 8000 से लेके 30000 की price में जो भी phone आए है उन सब phones में अगर मैं compare करूं तो plastic के मामले में best material मुझे लगा है जो अभी तक realme ने use किया है और definitely यह cheap feel नहीं हो रहा मतब definitely glass से नीचे आगया है realme औ और काफी सर लोग उनको पसंद भी नहीं आता यार glass क्यूंकि तूट जाता है जल्दी तो काफी सर लोग चाते हैं कि ऐसे metallic या फिर plastic बिरवाले phone ही उनको अच्छे मिल रहे हैं तो यह definitely उनके लिए phone हो सकता है हालांकि fingerprints इसके उपर आते हैं और definitely scratch यह हो जाएगा अगर कर सकता है एक छोटा सा टेस्ट इसी वीडियो में आपको दिखाऊंगा लेकिन complete test हम किसी और वीडियो में करेंगे charging और discharging test उसके बाद यहां पर एक USB केबल है जिसके अंदर थोड़ा orange जैसा look आपको मिलता है मतलब यह जो rubber है इसके अंदर वो orange color की दी गई है इसके काफी light weight है और काफी मतलब ऐसे premium सा feel हो रहा है मतलब मुझे बिल्कुल भी expected नहीं था कि plastic भी इतना premium feel हो सकता है और actually में जो phone है चाहे वो plastic है प्यार देखो यह मत बोलना कि मैंने पैसे खा रहा है रियल में से ठीक है मैंने खुद phone purchase किया है कोई मेरा ऐसे पैसे खाने वाला सील नहीं है सीधी बात यह है कि plastic के साथ भी phone काफी premium feel हो रहा है और दूसरी चीज़े phone काफी जाधा हलका है अगर आप यहां पर देखेंगे में पास oneplus है या फिर samsung है अगर आप मैं compare करता हूं oneplus की तो even battery से कम है और इस phone में आपको 4500 mAh की battery मिलती है और oneplus में 4100 के करीब ह स्टिल उससे भी यह phone हलका feel हो रहा है तो एक चीज़ जो मुझे मिल रही है कि यहां पर weight distribution जो हो काफी अच्छे से की गई है तो जल्दी से phone को turn on करते हैं जब तक turn on होता है जल्दी से physical overview दे देता हूं तो phone के उपर अगर आप देखेंगे तो secondary noise cancellation mic मिल जाएगा left side पर volume rockers है और एक sim tray है sim tray यहां पर dedicated SD card slot के साथ आती है मतब memory को expand आप कर सकते हैं right side पर power की है जिसके उपर yellow color की line दी गई है और definitely phone को दिखने में तो सुन्दर बना रही है लेकिन अगर मैं touch करने की बात करूँ तो यहां पर कुछ ऐसे extra आपको feel नहीं हो रहा और right side में एक microphone type C port जिसकी मेल से आप 65W fast जादिंग कर पाएंगे और एक loudspeaker मिलता है और एक बड़ी चीज इस phone में यह है कि इस phone में जो front उपर का loudspeaker है वो भी ऐसे speaker काम करता है मतब कि इस phone में dual stereo speakers आपको देखने के लिए मिलते हैं इसको भी जल्दी से सी वीडियो में test करेंगे रियर में quad camera का setup है जो के actually में दिखने में काफी अच्छा दिख रहा है 64MP का primary camera है Sony का IMX682 sensor है 8MP का ultrawide camera है और उसके साथ 2MP के depth sensor और macro sensor जिससे जादा expectation मेरे को नहीं है और यहाँ पर एक LED flashlight है जो के इस design को पुरा करने में help करती है नीचे यहाँ पर Realme की branding है और जैसे के मैंन देखनी के लिए मिलेगा लेकिन अंधेरे में अगर आप देखेंगे तो इसको आप ज्यादा नहीं देख पाएंगे और मतब ऐसे फोन जो है थोड़ा blackish type का आपको feel होगा front में यहाँ पर 32 में camera दिया गया है जिसको जरूर से test करेंगे जिसकी performance काफी हो सकती है और यहाँ पर 6.4 इंचिस का super AMOLED डिस्पले है तो यहाँ पर guys मैं phone को जब setup कर रहा हूं wifi का मैंने password एंटर किया तो एक चीज़ मैं नोटिस की कि haptic feedback आपको मिल जाती है लेकिन काफी basic सी है मतलब से कुछ बहुत ही amazing सी नहीं है लेकिन at least आपको phone में दे दी गई है तो यहाँ पर अग काफी जादा मेरे को notice हो रही है अगर आप camera में देखेंगे हालांके naked eyes में वो जादा visible नहीं है लेकिन definitely दिखती नहीं है लेकिन आखों पर effect जरूर करती है तो I hope के flicker free mode इसमें होगा जो कि आप low brightness के लिए enable कर पाएंगे जो कि इस वीडियो में देखते हैं हम और यहाँ प सबसे पहली amazing चीज़ यहाँ पर always on display है जो के super mlr display के साथ मुझे best चीज़ लगती है और इसको मैं अभी enable कर दूँगा screen of clock को और अभी अगर आप clock screen पर देखेंगे दोस्तों काफी सुंदर सा दिख रहा है और काफी सारी information भी है यहाँ पर time, date, day और battery percentage notifications काफी सारी चीज़ है तो test करना काफी ज़रूरी है कि कितना तेजी से काम करता है तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे दोस्तों fingerprint sensor जो है वो initially अगर मैं बात करूँ मतब ऐसे decent सी speed मेर को लग रही है मुझे लगता है कि realme के कुछ और phones में जो के पहले आपको in display fingerprint sensor के साथ मिले है वो थोड़े ज़्यादा fast होते हैं और यहाँ पर में पास oneplus भी है अगर मैं इसके साथ compare करने की कोशिश करूँ तो काफी सारे cases में oneplus जो हो काफी तेजी से जो है वो detect कर लेता है हालांकि realme भी ऐसा बहुत ज़्यादा slow नहीं है काफी सारे cases में बराबर रहता है लेकिन मुझे दखता ह थोड़ा fast हो सकता है और हो सकता है धीरे धीरे updates के साथ है और fast हो जाए फेस unlock हालांकि अगर आप यहाँ पर देखेंगे बहुत ही ज़्यादा fast है बहुत बार तो आपको जो lock screen है वो देखनी के लिए मिलती ही नहीं है जैसे ही आप power key को press करते है directly phone जो है वो unlock हो जाता है और storage यहाँ पर दोस्तों मेरे पास जो variant है वो 128 GB वाला है और इसमें लगपक 15.60 भी used है तो मुझे लगता है कि काफी इच्छी storage आपको free मिल रही है ज़दी ज़दी से camera app में चले जाते हैं और camera को test करना बहुत ज़रूरी है यहाँ पर front camera से ज़दी से photo click करके देखते हैं और यहाँ पर मेरे को पता नहीं ऐसा क्यों लग रहा है कि थोड़ी से soft आ रही है photo मतब उतनी अच्छी जितना 32 MP से मैं expect कर रहा हूं उतनी अच्छी details यहाँ पर मुझे नहीं दिख रही है अभी के लिए और एक और photo अगर आप यहाँ पर देखेंगे ज़दी थोड़ी स्मू Ultra Wide Sensor आपको दिया गया है और 2X में आप photo ले सकते हैं और यहाँ पर 5X में भी आप ले सकते हैं सबसे पहले 64 MP अगर आप short देखेंगे तो काफी अची detailing इसमें आपको दिखेंगी और even जो colors है वो काफी अच्छे है इस 64 MP वाली photo में अगर आप Ultra Wide वाल में switch कर जाएंगे तो definitely colors shift होते हैं और यहाँ पर अगर आप detailing देखेंगे वो भी उतनी जादा नहीं है और definitely 64 versus 8 है तो details तो यहाँ पर काफी कम होने वाली है 2X में हलांके मुझे लगता है कि काफी इच्छी photo है still details जो है काफी इच्छे से यहाँ पर capture होई है 5X में काफी जादा noise यहाँ पर आ किजिए अगर आप 2X करते हैं तो definitely एक useful option है चलिए दोस्तों डिस्प्ले और speakers को test करने के कोशिश करते हैं क्योंकि यहाँ पर सुपर हमले डिस्प्ले है तो definitely display की quality काफी अच्छी होने वाली है और कोई अपनी ही वीडियो प्ले कर लेते हैं भाई साब मैं आपको बता सकता हूं मतब जैसे ही मैंने वीडियो उन की है ना यह जो लोगो वादा music है ना उसी को सुनके मैं बता सकता हूं कि इसके जो dual stereo speakers हैं काफी अच्छे हैं अगर आप नोर्मल किसी phone से compare करते हैं जिसमें आपको एक speaker मेंता है पोको X3 लोंच हो चुका है इंडिया में बहुत हैं अमेजिंग प्राइस पर और बताने वाला हूं पूरी इंडिया में पूरी इंडिया बोला कि है experience definitely काफी इच्छा है धीरे धीरे जैसे मैं phone को और यूश करता हूं तो थोड़ा गाने वगएर सुनने की मैं कोशिश करूंगा और फिर आपको बताऊंगा ओगर फुल रिव्यू में के actually में speaker की quality मुझे कैसी लगी है लेकिन first impressions के लिए जो dual stereo speakers है ये personally मुझे काफी इच्छे लगते हैं और इस phone में भी definitely काफी इच्छे से इसको implement किया गया है colors का अगर आप जादा idea लेना चाहते हैं तो ये वाली clip पी हाप देख सकते हैं तो यहाँ पर जो green colors है वो आपने देखा होगा कि काफी सुन्दर दिख रहे हैं और जो blacks है वो भी definitely काफी dark है और overall colors जो balance है वो मुझे काफी इच्छा दिखा और even अगर आप यहाँ पर viewing angles maintain हो रही है डिस्प्ले में तो डिस्प्ले की quality overall काफी ची दिख रही है और even brightness यहाँ पर काफी ची है जो 6 और 6 Pro में आपको problem देखनी के लिए मिल थी brightness की वो इस phone में तो मुझे definitely देखनी के लिए नहीं मिल रही है चली dark mode भी जल्दी से test कर लेते हैं एक Super Mli display वाले phone में dark mode भ होता है background में काफी जाधा black हो जाता है और यहाँ पर अगर आप देखेंगे definitely मैं बोलूगा कि थोड़ा सा और बहतर हो सकता था लेकिन इसमें ऐसे मुझे कुछ बड़ी problem नहीं दीख रही है यहाँ पर realme app के अंदर अगर आप जाते हैं दोस्तों यहाँ पर कुछ additional functions आपक deeming का जो main option है जो के low brightness में anti flicker वाला में feature आपको बोल रहा था तो इसको definitely own कीजेगा अगर आप जाधा low brightness में phone को use करते हैं क्यूंकि जो flickering है वो actually आपके आँखों पर काफी असर डाल सकती है और अगर आप इसको enable करेंगे तो जो flickering है वो काफी कम हो जाएगी चलिए दोस् जो मैंने notice किया जैसे आप charging पर लगाते हैं धीरे धीरे जो charging speed है वो और तेज होती जाती है अगर आप यहाँ पर notice करेंगे श्रुआत में charging speed थोड़ी slow थी लेकिन यह धीरे धीरे और तेज हो रही है और यह जो animation है दिखने में बहुत ही सुन्दर लगता है और अगर आप देखते रहेंगे तो आपको मन करता है कि आप देखते ही रही है इसको दोस्तो एक और चीज इस वीडियो में आपको बोलना चाहूंगा कि यार इस पर मैंने जो realme के फोन में देखा आपको ज्यादा कुछ ऐसे preloaded apps देखनी के लिए नहीं मिल रही और जो फाल्तु अलब मतब कचरा था इस फोन में वो काफी हद तक निकाल दिया गया है तो definitely privacy के regarding जो मतब काफी सारी problems आपको मिल रही थी वो काफी हद तक resolve हो चुकी है तो आप देख सकते हैं दोस्तो ये है आपके सामने फोन जो के दिखने में काफी सुन्दर है हालां कि काफी सारे ऐसे फोन है जिनकी तरफ आप देख सकते हैं लेकिन 20,000 की प्राइस में Super AMOLED डिस्प्ले के साथ डूल स्विकर्स के साथ ये फोन मुझे काफी इची option लगी है अगर आपकी जो priority है वो multimedia consumption है या फिर gaming है दोनों के लिए फोन काफी इचा हो सकता है क्योंकि जो snapdragon 720G है उसकी gaming performance भी काफी तो overall ये काफी इचा package मुझे यहां पर लगा है और definitely वो लोग जिनको glass pack वाला phone नहीं चाहिए उनके लिए phone बहुत ही recommended है क्योंकि ये plastic के साथ भी cheap fill नहीं होता है तो यही था इस वीडियो में दोस्तो वीडियो अच्छा लगे तो like and share ज़रूर कीजेगा और चैनल को subscribe कीज ना चाहते हैं नीचे comment में बता सकते हैं इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत भहुत धन्यवाद दोस्तो